बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष आदेश गुप्ता इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आदेश जी, जो परिणाम सामने निकल कर आ रहे हैं, इसे आप किस तरीके से देखते हैं?
देखिए, दिल्ली के अंदर हमने निगम का चुनाव बेहतर तरीके से लड़ा है, हमने मुद्दों के आधार पर लड़ा है। भारतीय जनता पार्टी जो मुद्दे उठाए थे झूठ और भ्रष्टाचार के, जो आम आदमी पार्टी के, उन मुद्दों को चुनाव पे में गए हैं और हमें जिस तरीके से अभी जो अंतर है वो कांटे की टक्कर है। अभी फाइनल रिजल्ट आना बाकी है। आप देख रहे निगम के चुनाव के अंदर एक एक सीट, एक एक वोट और दो दो वोट से भी हार जीत का अंतर होता है। तो ऐसे में भी जब 60 से पैंसठ सीटों का रिजल्ट आना बाकी है तो इस, ये कहना अभी मुश्किल है कि कौन जीतेगा। लेकिन हमें पूरा विश्वास है कि जिस तरह कांटे की टक्कर है, 15 से 20 सीटों का फासला है, भारतीय जनता पार्टी जीत सकती है। और हमने बहुत अच्छी तरीके से दमदारी के साथ चुनाव लड़ा है, हमने लोगों के बीच गए हैं, उसका असर भी है। 15 साल के निगम के अंदर जो शासन किया है और हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दिल्ली को जो सौगातें दी हैं, गरीब लोगों को, झुग्गीवासियों को मकान दिए हैं, वो मैसेज भी नीचे तक गया है।
आदेश जी, जो 15 साल का आपने शासन कहा, एक एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर भी हावी रहता है, चाहे आप कितना अच्छा काम करें या कितना खराब काम करें, वो फैक्टर आपको नजर आ रहा है? यही वजह है जो अंतर देखने को मिल रहा है।
देखिए, एंटी इनकम्बेंसी जरूर रहती है, 15 साल के एंटी इनकम्बेंसी है, आ, लेकिन जो जिस तरह के रिजल्ट हैं उससे ऐसा नहीं लग रहा कि बहुत ज्यादा एंटी इनकम्बेंसी। हाँ, थोड़ा बहुत जरूर रहती है और कहीं ना कहीं जो हार जीत का अंतर है वो बहुत कम वोटों का भी है, तो उससे अभी लगता है अभी हमारी पूरी उम्मीद बाकी है और हम अच्छा आगे भी दिल्ली की जनता के लिए अच्छा काम करेंगे और मुझे पूरी उम्मीद है कि अभी जब फाइनल रिजल्ट आएगा तो भारतीय जनता पार्टी जीतेगी।
आदेश जी, क्या ये लगता है कि 2017 के मुकाबले में, आप तो तब चुनाव भी लड़े थे, 22 का मुकाबला ज्यादा कांटे भरा हुआ है, क्योंकि कई सीट जो ऐसी हैं उनमें जो जीत हार का अंतर है वो 100, 200, 300 वोट का बीजेपी का रहा है।
बिल्कुल, 2017 के मुकाबले बहुत कांटे भरा कांटे भरा मुकाबला था। 15 साल हो चुके भारतीय जनता पार्टी को निगम में, लेकिन हमारे कार्यकर्ताओं ने जो मेहनत की है, जो भारतीय जनता पार्टी ने एक टीम के तौर पे काम किया है और भारतीय जनता पार्टी ने मुद्दों के आधार पे काम किया है, मैं समझता हूं कि उसकी ये सफलता है। और एक बात और है, जो लोग ये कह रहे थे कि आम आदमी पार्टी 230 सीटें लाएगी, जो ये कह रहे थे कि बीजेपी अभी सीट से ज्यादा नहीं आएगी, वो कहाँ है? तो आज दिल्ली की जनता ने उनके झूठ को भी देख लिया है।
लेकिन पूर्ण बहुमत साफ तौर पर मिलता हुआ आम आदमी पार्टी को दिखाई दे रहा है। ऐसे में बीजेपी ये भी दावा कर रही थी कि मेयर उन्हीं का बनेगा, तो ऐसे में क्या क्या स्थिति है अब?
देखिए, अभी पूर्ण बहुमत उन, उन्हें नहीं मिला है और जैसे जैसे रिजल्ट आए हैं, अभी जो हार जीत का जो आना बाकी है वो अभी 50-60 सीटों का, जब तक वो नहीं आ जाते तब तक हम ये कह नहीं सकते, क्योंकि हार जीत का अंतर एक एक दो दो दस दस वोटों का भी है। तो ऐसे में फाइनल राउंड आएगा, फाइनल मतगणना होगी, उसी से पता लगेगा।
आखिरी सवाल, 181 से जो मार्जिन कम हुआ है, सीटें कम हुई हैं, उसके पीछे वजह क्या मानते हैं आप?
देखिए, वो सारे एनालिसिस चुनाव का फाइनल रिजल्ट आएगा उसके बाद ही पार्टी करेगी, और एनालिसिस जब करेंगे तो आपको भी बताएंगे।
चलिए, तो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष आदेश गुप्ता ये पूरी जानकारी दे रहे थे। कैमरा पर्सन मुकेश के साथ प्रणय शर्मा, total news delhi.